Next level.
नमस्ते, मैं हूं देव, आपका म्यूजिक इंस्ट्रक्टर। चलिए बात करते हैं tempo की। हम बचपन से सुन रहे हैं कि जब गाना बनाते हैं तो सबसे पहले सुर और ताल, इन दो चीज़ों का बहुत ज़्यादा महत्व होता है। चाहे आप गिटार सीख रहे हैं, चाहे कहीं से कीबोर्ड सीख रहे हैं, चाहे वोकल सीख रहे हैं, हमेशा आपको टीचर्स या आसपास वाले म्यूज़िक की थोड़ी बहुत भी नॉलेज रखने वाले बताते हैं कि ताल से बाहर नहीं जाना। ताल मतलब tempo. तो हम यहाँ पर देखेंगे, यहाँ हमारे पास लिखा है tempo. बाय डिफॉल्ट होती है 120। आप चाहें तो इस पर क्लिक करेंगे और कोई भी नंबर अगर आपको अपने गाने का ऑलरेडी मालूम है, लेट से 110, एंटर, और देखिए ग्रिड लाइंस उस हिसाब से हो गई 110। आपने फिर क्लिक किया 80, एंटर। दूसरा, आप इसे पकड़ के माउस से भी ऊपर नीचे कर सकते हैं, या फिर अपने माउस का जो पॉइंटर है, जो एरो है, इसके ऊपर लेकर गए और माउस का जो स्क्रॉल व्हील है उसे आपने ऊपर नीचे किया इस तरह से, तो भी वो tempo चेंज होगी। अब दो तरीके हैं। एक तो है कि आपको ऑलरेडी मालूम है कि आपके गाने की tempo क्या है, बहुत अच्छी बात है, आपने यहाँ पर ऐड कर दी। कभी-कभी आपको tempo मालूम नहीं होगी किसी सैंपल की या बनाते वक्त या किसी को रीमिक्स करते वक्त, तो उसकी tempo हम किस तरह से करेंगे। नीचे अगर हम tempo यहाँ लिखा है इस पे जाते हैं और इसके ऊपर हम टैप करेंगे अपने माउस से या कीबोर्ड से, तो उसकी tempo निकल सकती है। आइए देखते हैं किस तरह से। मैं ये सॉन्ग लेकर आया और मैंने यहाँ पर रख दिया। मैं इसे प्ले करूंगा। अभी देखिए tempo इसकी चल रही है। मैं इसका वॉल्यूम थोड़ा कम करता हूं। ये जो क्लिक है टक टक, बहुत अजीब साउंड कर रही है क्योंकि वो अलग tempo पे चल रही है और मेरा गाना अलग tempo पर चल रहा है। Tempo किस तरह से मेजर होती है? BPM, beats पर मिनट। एक मिनट में 60 सेकंड है। 60 सेकंड्स के अंदर आपकी कितनी बीट्स आती हैं वो आपकी tempo होती है। किस तरह से? पहले हम इसकी tempo, इसकी बीपीएम निकालते हैं, उसके बाद हम Metronome की बात करेंगे। चलिए मैं इसे कहीं जहां से बीट स्टार्ट होती है वहां लेके जाता हूं।
I take no fee, no knowledge, free में देता मैं। My students no fee, no जिंदगी की नॉलेज। तू पूछे सबसे देव क्यों, मम्मी से हूँ तू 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 बोले नहीं, फंदा बना क्यों, रगों में माँ
चलिए यहां से हम देखते हैं जहां बीट आएगी। मैं यहां गया tempo और इसके ऊपर मैं क्लिक करूंगा। साथ साथ
में माँ का दूध, मेरे भेजे में बारूद, कान फाड़ मेरी बेस मौसीकी, मेरा वजूद है उम्मीदों का ये बोझ मेरे कंधों पर, कुत्ते वफादार भरोसा नहीं बंदों पर। तू नाश्ते में
ठीक है, मैं साथ साथ क्लिक करता गया, जो हम गाते हुए भी स्नैप करते हैं चुटकी से अपने स्कूल कॉलेजेस में, ना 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 ना।
ना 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 ना, सात सात एक दो तीन चार, इस तरह से। तो यहाँ पर मेरा नंबर आया 96। इस tempo के ऊपर माउस ले जाकर मैंने माउस से क्लिक किया। तो आइए देखते हैं, मैं किसी एक सेक्शन पे इधर जाता हूँ,
I take no fee no knowledge free में
थोड़ा और पीछे चलते हैं,
My
ठीक है, यहाँ से देखते हैं। ये जिस चीज़ से मैं लूप कर रहा हूँ इसकी भी हम अगले लेक्चर में बात करने वाले हैं, फिलहाल हम tempo की बात कर रहे हैं।
My students need no college उनको देता मैं जिंदगी की knowledge I take no fee no
ठीक है, tempo किया मैंने ऑन। ये है मेरा Metronome. Metronome क्या है? दुनिया के किसी भी सॉफ्टवेयर, किसी भी हार्डवेयर, किसी भी कीबोर्ड, सिंथेसाइजर के ऊपर आपको ये बटन मिल जाएगा Metronome, जो आपकी बीट्स पर मिनट के हिसाब से आपको साथ साथ क्लिक देता रहता है। इसकी सेटिंग्स के बारे में अभी बात करेंगे। सबसे पहले हम Metronome ऑन करते हैं और सुनते हैं साथ साथ क्या ये गाने की मैंने tempo सही निकाली है या नहीं।
My students need no college I take no fee no knowledge free में देता मैं My students need no college उनको देता मैं जिंदगी की नॉलेज।
नाइस। तो मैं बार बार म्यूट करके आपको दिखा रहा हूँ कि एग्जैक्टली वो साथ साथ ना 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 ता ता तारा ता रे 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 रा रे ता ता तारा। तो ठीक है, 96 इस तरह से मैंने टैप करके निकाल ली, यानी कि इस गाने की जो tempo है, जो बीट्स पर मिनट है, वो है 96। अब हम बात करते हैं इस Metronome की जो आपको टक टक सुन रहा है। मैं फिलहाल इसे म्यूट कर देता हूँ, या म्यूट है, इसके बारे में हम किसी लेक्चर में बात करने वाले हैं। अब ये साउंड है, ये टक टक जो कर रही है, मैं यहाँ जाता हूँ Metronome सेटिंग्स, इस पर क्लिक किया और यहाँ पे हमें सबसे पहली जो चीज़ दिखती है वो दिखती है एक्सेंट। मेरी एक्सेंट क्या चीज़ है, जहाँ भी मेरा बार स्टार्ट होता है 5, फिर उसकी 4 बीट्स, फिर 6, फिर उसकी आगे 4 बीट, फिर 7, फिर बीट 8। तो ये जो बार बार आते हैं, हर बार की स्टार्टिंग पे जो क्लिक है उसे हम एक्सेंट कहेंगे। देखिए यहाँ पर इन्होंने क्या कहा है कि जो पहले बिल्कुल टक आएगा उसका वॉल्यूम ज़्यादा रखा है। चलिए और ज़्यादा कर देता हूँ, थोड़ा एग्जैजरेट करेंगे तो आप समझ पाएंगे। और जो बीट है बाकी की 3, उसका वॉल्यूम थोड़ा कम है। तो 1 2 3 4 1। मैंने क्या कहा, मैं क्लिक की जगह कहा चलिए मैं बीप करना चाहता हूँ, थोड़ा सा वॉल्यूम कम करिए, कान में लगेगा। अब आप अच्छी तरह से समझ पाएंगे कि एक्सेंट और बीट में क्या डिफरेंस है।
ठीक है, तो ये है एक्सेंट। तो कभी-कभी आपका जो सिंगर है रिकॉर्डिंग के दौरान कहेगा कि जो भी आपने नीचे म्यूजिक लगाया है कि मुझे Metronome का वॉल्यूम कम कर दीजिए, म्यूज़िक का बढ़ा दीजिए, या कभी वो कहेगा कि म्यूज़िक का वॉल्यूम थोड़ा कम कर दीजिए, मैं ऑफ tempo हो रहा हूँ, मेरे Metronome का या एक्सेंट का या बीट का जो वॉल्यूम है वो बढ़ा दीजिए। तो आप यहाँ से कम करेंगे और यहाँ से ज़्यादा। मैं यहाँ से लेता हूँ काउबेल, तो एक्सेंट की साउंड हो जाएगी काउबेल और बीट की चलिए हम रखते हैं क्लिक। आप कुछ भी अपने टेस्ट के हिसाब से यहाँ से रख सकते हैं। और साथ गाना सुन के भी देख लेते हैं।
My students need no college.
तो मैंने क्लिक को भी काउबेल कर दिया। आप सुनते हैं।
My students need no college. उनको देता मैं जिंदगी की knowledge. I take no fee no college. Free में देता मैं जिंदगी।
नाइस। तो आपको कोई भी साउंड हो सकता है कि काउबेल आपने लगाया और आपको थोड़ा डिस्ट्रैक्ट हो रहे हैं कि ये कैसी साउंड दे दी, मुझे थोड़ी चेंज चाहिए या मुझे बीप चाहिए। मैं वैसे पर्सनली प्रेफर करता हूँ क्लिक, सबसे ईजी रहता है। आप यहाँ से रेंडर भी कर सकते हैं और पूरी की पूरी जो क्लिक है पूरे के पूरे ट्रैक की आपके सामने आ जाएगी। आप कहीं भी रख के उसके ऊपर भी रिकॉर्ड कर सकते हैं। ये Metronome है, यहाँ से ऑन या ऑफ हो जाता है और इसका शॉर्टकट है सी, सी फॉर कैट। मैं कीबोर्ड पे गया, मैंने प्रेस किया सी, वो ऑफ हो गया, सी वो ऑन हो गया। इसे बंद करते हैं और अगर आप यहाँ भी देखें, मैंने प्रेस किया सी, ऑफ, सी, वो वापस ब्लू लिट हो गया। तो ये Metronome है, बहुत इंपॉर्टेंट चीज़ है। अब आपको समझना कैसे है जो बिल्कुल स्टार्टिंग से पहली बार म्यूजिक प्रोडक्शन कर रहे हैं कि अभी भी मैं कंफ्यूज्ड हूं, तो उसके लिए हम क्या करते हैं, गाने को मैं पहले कर देता हूं म्यूट, tempo पे गया और मैंने tempo कर दी 60, एंटर, यानी कि 60 बीट्स पर मिनट, एक मिनट में 60 सेकंड्स, यानी कि 60 सेकंड्स में 60 बीट। तो अब जब ये क्लिक चलेगी तो आपको ऐसे लगेगा कि घड़ी की तरह चल रही है। सुनिए, नाइस, एकदम घड़ी की तरह। तो आप समझ गए हैं कि बीट्स पर मिनट जो मेरी tempo है वो क्या चीज़ है। बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट चीज़ है। दुनिया में कोई भी गाना, पूरी दुनिया में 100% कोई भी ऐसा गाना नहीं है जिसकी tempo पहले सेट ना हो। एक पर्टिकुलर tempo पहले सेट की जाती है, ताल सेट की जाती है। ताल टाइम सिग्नेचर पर भी डिपेंड करती है, पर हम टाइम सिग्नेचर बाद में पढ़ेंगे। थोड़ी सी उसकी सेटिंग की जाती है, Metronome ऑन किया जाता है और जो भी क्लिक वो चलता जा रहा है उसके ऊपर हम रिकॉर्ड करते हैं, चाहे वोकल्स, चाहे ड्रम्स या कोई इंस्ट्रूमेंट। पीछे करके लेक्चर को फिर देखिएगा, बहुत ही आसान, बहुत ही सिंपल। मिलते हैं अगले लेक्चर में, तब तक के लिए Dev next level signing out. नमस्ते।
Next level.